तो इस वीडियो में हम बात करने वाले कि कैसे आप टाउन हॉल टेन को, नॉर्मल टाउन हॉल टेन को मैक्स टाउन हॉल टेन तक ले जाओ। तो इस बारे में इंटरनेट में मतलब यूट्यूब में बहुत से गाइड्स अवेलेबल हैं, तो most of them are wrong. मतलब इसलिए नहीं कि वो गलत बता रहे, इसलिए क्योंकि अब सुपरसेल ने नया अपडेट लॉन्च किया है तो मेटा डेटा भी चेंज हुआ है और वॉर वेट्स भी चेंज हुए हैं, और सुपरसेल ने इंजीनियर बेस को भी मतलब बैलेंस करने के लिए बहुत सारे अपडेट्स लाए हैं। तो आप जो अब तक जानते हैं शायद वो सही ना हो। तो हेलो दोस्तों, मेरा नाम है सनी और लेकर के आ गया हूँ clash of clans से रिलेटेड एक और इंटरेस्टिंग वीडियो। तो इस वीडियो में मैं क्या बात करने वाला हूँ वो तो आपको बता ही दिया। तो अब देख लो, मैं लगभग max town hall level ten हो गया हूँ। तो मैं अब अपने आप को इस काबिल समझता हूँ कि मैं आपको गाइड दे सकता हूँ कि आपको क्या क्या चीज़ें फर्स्ट अपग्रेड करनी चाहिए और किन चीज़ों को लास्ट में अपग्रेड करना चाहिए। तो सबसे पहला जो आपका होना चाहिए, अगर आप वॉर करते हो तो वॉर वेट को आपको बैलेंस रखना चाहिए, मैनेज करके रखना चाहिए। चलो हॉप करते हैं अपने बेस पे जो मैंने इस वीडियो के लिए स्पेशली क्रिएट किया है। तो सबसे पहले अगर आप टाउन हॉल नाइन से टाउन हॉल टेन पे आए हो तो हो सकता है आपने टाउन हॉल लेवल नाइन में अपने हीरोज़ को मैक्स नहीं किया हो, यानी कि लेवल थर्टी तक नहीं किया हो। तो सबसे पहले आपको करने हैं अपने हीरोज़। देख लो मैंने अपने दोनों हीरोज़ को अपग्रेड में लगा दिया। तो सबसे पहले आपको करने हैं हीरोज़ और करने हैं आपको एलिक्सर बेस्ड जितने भी अपग्रेड्स हैं वो, क्योंकि वो आपके वॉर वेट्स में कुछ भी ज़्यादा ऐड नहीं करते, ऐड करते हैं लेकिन बहुत ही ज़्यादा कम। तो हीरो जब आप मैक्स करोगे तो आपके पास तो हीरोज़ होंगे नहीं, तो आपको ऐसे ट्रूप यूज़ करने होंगे जो कि एलिक्सर बेस्ड हो और जिनका भी ट्रेनिंग कॉस्ट और ट्रेनिंग टाइम भी बिल्कुल ही कम हो। तो सबसे पहले उससे पहले आपको करना होगा अपग्रेड आपके क्लैन कैसल को। तो क्लैन कैसल को अपग्रेड क्यों करना होगा, क्योंकि क्लैन कैसल को अपग्रेड करने पे आपको मिलेगा सीज मशीन और मिलेंगे कुछ नए ट्रूप्स, जैसे कि पांच लेवल ट्रूप, मतलब पांच आर्मी कैंप आपका बढ़ जाएगा। और सीसी में तो सीज मशीन मिलेगा जो कि बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, आप वॉल रेकर या फिर आप स्टोन स्लैमर यूज़ कर पाओगे। फिर आपको अपग्रेड करने होंगे अपने चारों के चारों आर्मी कैंप। तो ये इसमें ज़्यादा टाइम लगता है मैं मानता हूँ, लेकिन ये बहुत ही ज़्यादा बेनिफिशियल है लॉन्ग टर्म के लिए। आपको फिर दोबारा इसे अपग्रेड करने की कोई ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो ये आपको हर आर्मी कैंप में पाँच पाँच स्पेस देंगे, तो टोटल हो जाएंगे आपके बीस बढ़ जाएंगे आर्मी के स्पेसेस। फिर आपको आगे आना होगा तो लैब को फिर आपको अपग्रेड करना होगा, लेबोरेटरी। अगर आपने टाउन हॉल टेन मतलब टाउन हॉल नाइन में अगर आपने अपने सारे ट्रूप्स को मैक्स नहीं किए थे तो सबसे पहले आप इनफ अमाउंट ऑफ एलिक्सर या फिर डार्क एलिक्सर जमा कर लो और एक अपग्रेड इसमें लगा दो अंदर में कुछ ट्रूप का, और फिर इसे अपग्रेड में लगाओ लेबोरेटरी को, ताकि आपका लैब में रिसर्च भी चलता रहे और आपका लैब भी अपग्रेड होता रहे। ये हो गई एफिशिएंसी की बात। फिर उसके बाद करना है आपको अपग्रेड स्पेल फैक्ट्री। तो डार्क स्पेल फैक्ट्री को आप बाद के लिए छोड़ सकते हो, क्योंकि आप इसे अगर अभी अपग्रेड करोगे तो आपको मिलेगा बैट स्पेल जो कि बहुत ही ज़्यादा पावरफुल है, बट उतना ज़्यादा मतलब वैल्यू नहीं देता है as compare to normal spell factory. तो नॉर्मल स्पेल फैक्ट्री को आप अपग्रेड करोगे तो आपको दो गो मोर स्लॉट्स मिलेंगे स्पेल्स की, जो कि बहुत ही ज़्यादा गिनती में आते हैं, और एक नया स्पेल मिलेगा क्लोन स्पेल, जो कि आप उसे बहुत ही ज़्यादा एफिशिएंटली यूज़ कर सकते हो। अगर आप क्लोन स्पेल यूज़ नहीं भी करते हो फिर भी आपको दो जो स्लॉट मिलेंगे वो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। फिर आगे बढ़ते हैं तो आपको दोनों बैरक एक एक अपग्रेड कर लेने हैं। इसमें से आपको माइनर अनलॉक होगा और डार्क बैरक में से आपको अनलॉक होगा बॉलर। तो एक एक अपग्रेड कर लेना है अभी फ़िलहाल के लिए, क्योंकि आपको हो सकता है वॉर में आपको माइनर की ज़रूरत पड़े या फिर बॉलर की ज़रूरत पड़े, तो आपके पास अवेलेबल होना चाहिए एक एक, ठीक है। उसके बाद फिर आगे आते हैं स्टोरेजेस में। तो आपको स्टोरेज बहुत ही जल्दी से जल्दी अपग्रेड कर लेना चाहिए, क्योंकि आप अभी नए नए टाउन हॉल टेन में आए हो तो आप फार्मिंग बहुत ही ज़बरदस्त करने वाले हो। अगर आप सीरियसली खेलने वाले हो तो तो आपके स्टोरेजेस कब फुल हो जाएंगे आपको पता भी नहीं चलेगा, और इसीलिए सबसे पहले स्टोरेजेस को भी फुल कर लेना है। तो ये अपग्रेड प्रायोरिटी के हिसाब से मैंने इस बेस को सेट किया हुआ है। और डार्क एलिक्सर भी मैक्स कर लेना अपना स्टोरेज, ताकि आप जब भी हीरो को अपग्रेड करो तो आपका डार्क एलिक्सर वेस्ट ना होता जाए। तो आप बोलोगे ये तो बहुत ही ज़्यादा एलिक्सर का कॉस्ट है, तो तो जब भी आपके पास एलिक्सर ना हो ज़्यादा, मतलब कि एलिक्सर आपके पास कम पड़ रहा हो तो गोल्ड तो होगा ही। तो जब भी आपके पास गोल्ड हो और बिल्डर आपके पास खाली हो तो आप ये जो नए डिफेंसेस आपको मिलेंगे, एक मिलेगा आपको स्केलेटन ट्रैप, एक जायंट बॉम्ब, एक आर्चर टावर, एक कैनन, एक सीकिंग एयर माइन, एक एयर बॉम्ब, एक बॉम्ब टावर और एक एक्सबो। तो इन सभी को आप बीच बीच में अपग्रेड करते जाना जब आपके पास एलिक्सर की शॉर्टेज हो जाए तब। फिर आता है कि इन्फर्नो लगाना चाहिए या फिर नहीं बेस में, क्योंकि वो ये पहले का कॉन्सेप्ट था कि वॉर वेट बहुत ही ज़्यादा बढ़ा देता है, बट अब ऐसा नहीं है। ये नॉर्मल जैसे कि इसका वॉर वेट और विजर्ड टावर का वॉर वेट और बॉम्ब टावर का वॉर वेट और ये मोटर का वॉर वेट लगभग सेम कर दिया गया, तो इसे आप लगाओ ये तो उतना ज़्यादा कुछ फ़र्क नहीं पड़ेगा। तो मैं चाहता हूँ कि आप इसे जल्दी से जल्दी लगा दो इन सभी को अपग्रेड करने के बाद, और इन्हें कर दो मैक्स जो कि है लेवल थ्री तक। फिर हम लोग भूल जाते हैं एयर स्वीपर को, क्योंकि इसे हम बहुत ही ज़्यादा कमज़ोर समझते हैं और लास्ट में अपग्रेड करते हैं, बट इन्हें आपको कर लेना है इन्फर्नो टावर के बाद, क्योंकि जब ये इन्फर्नो टावर के साथ कंबाइन हो जाते हैं ना ये एयर स्वीपर, तो बहुत ही ज़्यादा खतरनाक हो जाते हैं। क्योंकि अभी मोस्ट ऑफ the players जैसे कि टाउन हॉल नाइन से टेन में आएंगे तो वो या तो लालून करेंगे या फिर लून और प्लस मिनियन करेंगे, लूनियन करेंगे, तो आप इसमें बहुत ही ज़्यादा फायदेमंद रहोगे, बहुत ही ज़्यादा आप एफिशिएंटली अपने बेस को डिफेंड कर पाओगे। फिर उसके बाद आता है कि फिर हम लोग क्या करें उसके बाद अपग्रेड में। तो उसके बाद अपग्रेड में आपको करना चाहिए विजर्ड टावर, जो कि आपको बहुत ही ज़्यादा वैल्यू देगा। मैं बताता हूँ कैसे, क्योंकि ये जो विजर्ड टावर है ये एक ही बार में पूरे के पूरे लून के ग्रुप को मार सकता है, या फिर टाउन हॉल टेन में बहुत ही ज़्यादा फेमस है माइनर, मास माइनर, उन्हें भी ये बहुत ही जल, जल्दी से जल्दी मार देता है।
तो इसलिए उसके बाद आपको करना पड़ेगा विजर्ड, करना पड़ेगा नहीं, आपको करना चाहिए विजर्ड। मैं आपको सजेशन दे रहा हूँ, आपको करना है या नहीं करना वो प्योरली आपके ऊपर डिपेंड करता है। फिर उसके बाद कर लेना हिडन टेस्ला को मैक्स, जो कि ये लेवल एट के लिए देख लो मैंने सारे के सारे कर दिए, ये अभी मैक्स में लगा हुआ है। तो इसके बाद जब आप हिडन टेस्ला लगाओगे तो उससे भी आपके बेस को डिफेंसिवली बहुत ही ज़्यादा पावर मिलेगी, क्योंकि ये हिडन टेस्ला नाम से ही तो जानते ही हो, ये हिडन रहता है और अचानक निकलता है, बहुत ही ज़्यादा डैमेज कर सकता है क्वीन वॉक पे और माइनस पे तो बहुत ही ज़्यादा। तो फिर उसके बाद हम आते हैं कि अगर आपके पास इनफ लूट नहीं हो रही है इन सभी को करने में, क्योंकि ये बहुत ही ज़्यादा लूट मांगते हैं, बहुत ही ज़्यादा रिसोर्सेज मांगते हैं, तो इन सभी को करने के लिए आप, अगर आपके पास नहीं हो रहा है, बीच बीच में आपके बिल्डर खाली जा रहे हैं, तो उस बीच आप कर सकते अपने ट्रैप्स को अपग्रेड कर सकते हो, क्योंकि ये बहुत ही कम वॉर वेट ऐड करते हैं आपके बेस में और डिफेंसिवली बहुत ही ज़्यादा पावर ऐड कर देते हैं आपके बेस में। और भी एक बात है कि वॉल्स को अपग्रेड कब करना है तो वो भी मैं आपको बताऊंगा। पहले बता देता हूं कि वॉल अगर आपके अपग्रेड्स के बीच बीच में ढेर सारा आपका ओवरफ्लो हो जा रहा है गोल्ड या फिर एलिक्सर, तो आप वॉल्स को अपग्रेड कर सकते हो बीच बीच में। एक ही बार में, मतलब शुरू से ही वॉल्स पे ज़्यादा कॉन्सेंट्रेट मत करना। देख लो मैंने कॉन्सेंट्रेट किया था वॉल्स पे, तो अब मेरे वॉल्स पूरे मैक्स हो चुके हैं और बेस अभी तक पूरा मैक्स नहीं हुआ है, कुछ डिफेंसेस बचे हुए हैं, आर्चर टावर्स वगैरह और मोटर। वॉल्स में आप लास्ट में भी ध्यान दे सकते हो। और फिर अपग्रेड करना है आपको फिर उसके बाद एक्सबो, क्योंकि एक्सबो एयर और ग्राउंड दोनों को टारगेट करता है। फिर कर लेना एयर डिफेंस, इन सभी को अपग्रेड, ये भी बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है अगेंस्ट लालून, गोला गोला लून नहीं, लालून, लूनियन या फिर क्वीन चार्ज या फिर क्वीन वॉक के अगेंस्ट। फिर उसके बाद कर लेना आर्चर टावर। हालांकि आर्चर टावर से ज़्यादा स्ट्रांग है कैनन, बट मैं आर्चर टावर को क्यों पहले करने बोल रहा हूँ और कैनन को बाद में क्यों करने बोल रहा हूँ ये मैं आपको बताता हूँ। क्योंकि आर्चर टावर अगर आप अपग्रेड करोगे तो आपको ग्राउंड और एयर दोनों का ही कवर कर लेगी आर्चर टावर, बट ये जो कैनन है वो सिर्फ ग्राउंड को कवर करता है, इसलिए इसे लास्ट में करना, मतलब आर्चर टावर के बाद करना। और ये कैनन बहुत ही ज़्यादा स्ट्रांग है अगेंस्ट क्वीन वॉक, तो जो भी अगर आपके बेस में क्वीन वॉक करेगा तो ये कैनन बहुत ही ज़्यादा स्ट्रांग है अगेंस्ट that. फिर उसके बाद लास्ट में आप कर सकते हो अपना मॉर्टर, और उसके भी लास्ट में करना अपना बॉम्ब टावर। वैसे बॉम्ब टावर बहुत ही ज़्यादा स्ट्रांग है, बट उसे आप सबसे लास्ट में ही करना। तो ठीक है, ये हो गया आपका डिफेंसिव, मतलब डिफेंस कैसे कैसे करना है वो हो गया। अब मैं बताता हूँ कि आपको ट्रुप कौन से पहले अपग्रेड करने हैं और कौन से ट्रूप आपको बाद में अपग्रेड करने हैं लैब में। तो आइए लैब की तरफ बढ़ते हैं। तो पहले इसे करते हैं कैंसिल और चलते हैं अपने लैब की तरफ, जो कि होगा कहाँ पे है, हम्म यहाँ पे। तो चलते हैं यहाँ पे। तो देख लो, सबसे पहले आप लोगों को कर लेना होगा इसमें अपग्रेड अपने माइनर्स को। तो सबसे पहले माइनर्स को ले जाना लेवल थ्री तक अनलॉक करके ऑब्वियसली।
और इसे थ्री तक ले जाने का मकसद क्या है, क्योंकि हम लोग क्वीन और किंग को मैक्स करना चाहते हैं, तो उसके लिए हमें ऐसा ट्रूप चाहिए जो कि एकदम ही बहुत ही ज़्यादा पावरफुल हो और डार्क एलिक्सर को बिल्कुल बेस के कोर से निकाल करके ले आ सके। तो आप देख लो, मैं आपको प्रूफ दिखा देता हूँ। अटैक लॉग में देख लो, मैं माइनर्स ही यूज़ कर रहा हूँ अभी, मास माइनर्स। देख लो लूट बहुत ही धांसू धांसू है, नौ नौ लाख आठ आठ लाख कम नहीं होते हैं, बहुत ही ज़्यादा है। मेरे स्टोरेजेस पूरे फुल हो गए हैं। तो सबसे पहले कर लेना आपको माइनर अपग्रेड, और आपको अपनी ट्रॉफी को कर लेना है ड्रॉप क्रिस्टल लीग तक, जो कि मैंने कर लिया है। क्रिस्टल लीग में ड्रॉप करोगे तो आपको बहुत ही ज़्यादा बेनिफिट मिलेगा लूट के रिगार्डिंग। फिर आप माइनर करने के बाद आप अपने उन ट्रूप्स को यूज़ मतलब अपग्रेड करना जो आप यूज़ करते हो वॉर्स में। जैसे कि हर किसी का अपना अपना स्टाइल होता है, कोई क्वीन वॉक माइनर तो वैसे आप अभी नहीं करते होगे, आप गोला लून करते होगे या फिर और भी कुछ जो भी आप करते हो उन्हें सबसे पहले कर लेना। और फार्मिंग के लिए डार्क एलिक्सर आर्मी बिल्कुल भी यूज़ मत करना, जैसे कि हो गया मास विचेस या फिर बॉलर्स, ये सब यूज़ मत करना, आपके लिए काफ़ी है। या तो आप जायंट्स और विजर्ड को यूज़ करो या फिर आप मास माइनर यूज़। तो दो तीन मैं आपको बता देता हूँ आर्मी कॉम्पोजिशन जो कि आप यूज़ कर सकते हो फार्मिंग के लिए। तो सबसे पहला हो जाएगा क्वीन चार्ज माइनर या फिर queen walk miner. Queen charge और क्वीन वॉक में क्या अंतर है, तो क्वीन वॉक में आप क्वीन को लास्ट तक चलवाते हो, बट क्वीन चार्ज में आप की डिफेंसेस को डाउन करने के लिए उसे रेज करके बस उसके सी सी ट्रूप और क्वीन को और कोई भी मेन डिफेंस को डाउन करने के लिए क्वीन चार्ज का यूज़ करते हो, ठीक है। तो एक हो गया क्वीन चार्ज माइनर, एक हो गया क्वीन चार्ज लालून, फिर आता है मास ड्रैगन। तो आप ड्रैगन को उसके बाद अपग्रेड कर लेना मैक्स तक, जो कि है लेवल फाइव अपने वॉर ट्रूप के बाद। तो ड्रैगन को मैक्स करने के बाद आप मास ड्रैगन भी यूज़ कर सकते हो या फिर mass loon plus minion loonion भी यूज़ कर सकते हो। और उससे भी बेहतर है जायंट प्लस विजर्ड या फिर माइनर, मास माइनर। और अगर आप बेसिकली करना चाहते हो एयर अटैक तो ड्रैगन का यूज़ करना, और अगर ग्राउंड ट्रूप यूज़ करना चाहते हो तो माइनर ही करना। और फिर उसके बाद बीच बीच में सभी चीज़ें अपग्रेड कर लेना, और फिर लास्ट में आप करना अपने ये कलेक्टर्स को, क्योंकि कलेक्टर्स आपका उतना कुछ साथ नहीं देंगे। कलेक्टर्स को लास्ट में अपग्रेड करना और वॉल्स को भी लास्ट में नहीं, बीच बीच में, जैसे कि आप कर रहे हो, मान के चलो ये हिडन टेस्ला कर रहे हो, इसमें आपको लग रहे हैं साठ लाख या फिर सिक्स मिलियन लग रहे हैं और आपके पास सत्तर लाख है, सेवन मिलियन है, तो आप बीच बीच में एक दो वॉल्स कर सकते हो। वैसे करोगे तो आप एफिशिएंटली सारे वॉल्स अपने town hall level ten max करते करते मैक्स कर दोगे और आपको पता भी नहीं चलेगा आपने कब अपने वॉल्स को अपग्रेड कर दी है। तो और कुछ तो छूट नहीं रहा, अगर छूट रहा है तो कमेंट में आप ज़रूर बताना कि क्या छूटा है, मैं ज़रूर उस बात पे गौर करूंगा क्योंकि मैं सारे कमेंट्स पढ़ता हूं। तो यही था मेरा आज का वीडियो की upgrade guide on town hall level ten. Hope करता हूँ आपको आज का वीडियो पसंद आया होगा। मेरा नाम है सनी, मिलता हूँ आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए thanks again for watching, good bye.